नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपकी अपने चैनल आप I.S में नए अनिशेटिव है हमारा जिसमें आप I.S आप के लिए लेके आया है टॉपर्स की कॉपी का डिसकेशन तो इसमें होगा क्या टॉपर्स की जो भी कॉपी उनके उत्तर लिखने की शहली और उनके चैनल पर इंटर्विव भी दिया था तो इन ही की कॉपी को हम डिसकस करने वाले आज के इस लेक्चर में तो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होगा यह तो आईए दोस्तों आंसर राइटिंग की कुछ बेसिक्स बातों को हम जान लें देखिए आंस करेंट तीसरा का कुष्ण एक इस्ट्रक्चर क्या है यानि कि सबसे पहले बॉड्दी इंट्रो बॉड्डी और कंक्लूजन आपका कैसा है इसके राभा करेंट अफ्टे से लिंकेज यह आपकी कैसे है और फिर आता है कंक्लूजन और लेंग्वेज अब पहले बात पर प् ध्यान में रख लिया तो आपका जो आंसर का इवेलिएशन होगा वह बहुत अच्छा होगा और आप एक्जाम में बहुत अच्छा स्कोर करेंगे तो आईए सबसे पहला कोशन देखते हैं कि इन्होंने किस प्रकार से कोशन का अंसर दिया है तो यहां पे कुछ कमेंट्स भी इनके एक्जाम इनर ने दिये हुए हैं जो दृष्टी की कॉपी है तो इसमें यही कहा है कि जो इनक अधिब भी लिखे जाएं यह नहीं कि आप साहिते ही लिखते जाएं कि अगबर एक महान राजा था और अगबर ने यह किया अगर आप अगर के एक्सपेडिशन उसके द्वारा किये गई कारियों को आप लेखित करेंगे इसके बाद उसने जो जो एकोनॉमिक रिफॉर्म उसमें grade A, grade B, grade C, grade D का आधार पर है यहाँ पर क्या है द्रिश्टी लेह तो आएए देखते हैं पहला कोशन तो यहाँ पर कोशन है कि अमोर्त सांस्कृतिक विरासत तो वो हम कर्सर को थोड़ा चोटा कर लेते हैं यहाँ पर तो देखिये यहाँ पर कोशन है आमूर्त सां पराओं के साथ समकालिन प्रथाओं को भी आत्मसाथ करती है उक्तकथन को इसपष्ट करते हुए युनेस्को दोरा भारत में पहचाने गए ऐसे प्रतिनिधी विरासतों पर चर्चा कीजिए यहां पर क्या पूछा है जहां पर इसको इंग्लिश में भी देख लेते हैं इंग्ल इंट चरल है इस रिकनाइज डर्था इस पंक्षाव इंड एंडिया वाल एक्सटेशन गार्ट मानिए टलब इनिशन क्लॉजार अप्रेंशन उर्ट उनंपर अचर्ण इसको आज के परिपेक्ष में जोड़ते हुए और पास्ट के ट्रेडिशन से जोड़ते हुए डिसकस हमें करना है यहां पर तीन चार चीजे होती हैं विडियो बना दूँँँ कि कैसे आप लोगों को देखना है कि शबदों में अगर कहीं पर डिसकस हो तो कैसे वह करना है तो इसके पर भी बना दूँआ देखते हैं वो रहों तो प्रकार से लिखा के अमोड्य संव्र संगियत नाटक परेंपरा आक प्राचीन संक्रिति हैं सम्मंदर रखती हो तो यहां पर थोटा सांस्कृतिक विरासत के यहां पर इनों नहीं चोड़ती जो कि आपको बिल्कुल नहीं करना है तो हम यह डिसकृशन इसलिए कर रहे हैं जो टॉपर्स भी कई बार वलती कर देते हैं वो भी आप लोग ना करें तो अमुर्थ में तत्कालिक सामाजिक स्थिति सामाजिक सम्रक्षता आवैशक्ता तथा हिंदू मुस्लिम मिलन की सुगंद आती है तो देखें यहां पर इन्ट्रोडक्शन में ही बहुत अच्छी चीजे डिफाइं कर दिए इसके बाद ठीक इसी प्रकार से अमुर्थ विरासत रचनात कि इन्होंने कितना बढ़िया समावेश मिला हैं कहें एक और हिंदू मुस्लिम समावेशिता को इन्होंने दिखा दिया है और दूसरी और यह दिखा दिया है कि अमुर्थ विरासत उनको आज के परिपेक सिमें यानि कि in the contemporary period कैसे हिंदू-मिसलिम को युनाइट करने के लि कि आज का भविष्य जो है वो पूर्व की कुंजी है तो इसी प्रकार से जो आज है यानि कि जो आज सांस्कृतिक धरोवर हैं वो यह दर्साति हैं कि किस प्रकार से हम भूत काल में एक साथ बहुत ही अच्छे दहंग से रह रहे थे तो देखे अब इसके आगे उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से सपष्ट कर दिया है कि कैसे सांस्कृतिक विरासते हैं जो हमारे देश में कारे करती हैं तो अब देखे आगे को अब उन्होंने एक पार्ट उनका डिस्क्राइब कर दिया अब दूसरे पार्ट पर वो आ गई कि अमूर्त विरासत नहीं गतिमान है यह पाचिन बातों को संबोधित करने के साथ समय पर भी समाज में हो रही परिवर्तनों के अनुसार अपने और अपने को और निखारती चली जाती है वस्तुत तो इसका कारण इनकी अमूर्त होना है जहां इसे पीली से दूसरी पीली को मौकिक रूप में हस्ता करने में काम कर रही है तो अब देखिए लाश्ट में ने क्या किया यहां पर यह करना था कि युनेस्को दारा पहचाने गए अमूर्त विरासत इन्होंने खाली लेस्ट कर दी मगा कुश्यन में क्या का था डिस्क्राइब जानी की इनकी विवेचना भी करनी थी तो इन्हो एँ कर दो होंगा योग को यूगा लिखा है जोकी इंग्लिश में लिखा याथ बट एक examiner के मन में गलत impression नहीं जाना चाहिए कि आपको Hindi अच्छे से नहीं आती है तब देखिए यहां पे इनको मैंने जो कहा introduction काफी अच्छा था तो 0.25 नमबर इनको introduction में मिले context जोडते हो इलखा था तो इसमें B grade इनको यानिकी 1.5 मार्क से इनको मिले इसके अलावा context में देखे तो एक नमबर इनको मिला और language ठीक था थी इसलिए 0.25 नमबर मिला current से कोई linkage उतने अच्छे से मुझे तो लगा बट examiner के इसाफ से current linkages उतने अच्छे नहीं थे और conclusion context content और language तो मेरे साफ से आपको यह point note करने वाला है कि आपको कोई भी प्रशन लिखने समय किन चीजों पर ज्यान देना है वह है I C C L C C E यानि कि introduction आपका अच्छा हो context से मिलता हो content आपका अच्छा हो भाशा में गलतिया ना हो current के example से link हो जैसे कि UNESCO ने हाल ही में इस side को जो यह है बर हम यह डाल देते तो बहुत ही अच्छा उधारन इसमें हो जाता अब conclusion की जब हम बात करते हैं तो अन्तितोह यह हो सकता है कि जो युनेसको द्वारा वर्ल्ड हरिटेज साइट से इनको जो है पीडी दर पीडी हमें इनहेरेट की गई है मैं थोड़ा English और Hindi मिक्स करके इसलिए बोला हूँ क्योंकि मेरे मीडियम इंग्लिश है तो आप इसमें थोड़ा सा समझ जाईएगा जो मैं कहना चाह रहा हूं तो इसमें देखिए युनेसको दारा जो पीडी दर पीडी हमें यह कल्चिरल हेरेटेज दी गई है इसे ना सिर्फ संग्रक्षित करके रखना आने वाली पीडी के लिए बहुत ही आवशक है बल्कि नित्तान्त रूप से पूर्व में जो कलाकारियां वह संश्कृति हमारी चली आ रही थी उसको उन तक पहुंचाने में यह विरासते बहुत ही महतुपूर्ण योगदान देती हैं तो हमें अपने कल्चुरल भविष्य एक समावेशी हो पूरानी चीजों को साथ लेके चलने वाला हो और एक सस्टेनेबल डेवलप्मेंट हो जाए और यहां पर अच्छा उत्तर आपका हो जाता तो आए दूसरा प्रशन देखते हैं सबसे पहले यह देख लेते हैं कि प्रशन के उत्तर में इनको न नंबर मिले हैं तो मैं चाहरा हूं कि आपको जो है यह भी दिखा दूं कि टॉपर्स को भी कही कही जगह पर जीरो नंबर मिल जाते हैं जिनको उनको अटेम्ट नहीं किया होता है अब यह देखिए उन्होंने यहां पर खाली अटेम्ट करके कुश्चन छोड़ दिया जिस कुश्चन आप बढ़िया करके डिसकस करेंगे इसमें इंटोडक्शन भी अच्छा है कंटेंड भी अच्छा है कंटेक्स्ट भी अच्छा है लेंग्वेज भी अच्छी है करेंट इग्जांपल भी दिये गए और कंक्लूजन भी है और यहां पर एरर नहीं है तो नंबर उनिष्टी के अंतिम दश्कों में शुरू हुआ तो देखें यहां पर कितना मतलब साटेरिकल कोशन इन्हों ने पूछ दिया कि मैं सहा ऐसी सामप्रदाइक ता की राजनीती देखें आपर पूछा की अबट्वारा ऐसी सामप्रदाइक राजनीती का आंखरी बिंदू त इस कामिनल पॉलिटिक्स की और वहीं से डिमांड होती है सेप्ट्रेट इलेक्टोरेट की तो आइए जानते हैं अगर आपने पड़ा होगा तो आपको इस चीज़ें रिमाइन आ रहे होंगी तो इंग्लिश में अगर देखें पार्टिशन सफ दा कंट्री वास एंड देश भारत का बठवारा देश के लिए दुखत विपत्ति जनक भटना थी जिसका बीज उनिश्वी सताब्दी के अंतर दशक में दिखाया दिखना शुरू हो गया था मुस्लिम तुष्टीकरण की नीती बंग भंग मुस्लिम लीक का निर्मान मोले मिंटो सुधार लखन देखे यहां पर एक्जामिनम ने नोट इनको दिया है कि उनिश्वी सती ने के अंतिम दशको में स्थिति को और इस्पश्ट कीजिए तो यहां पर देखे नंको ये भी सफश्ट करना था कि उनिश्वी सदी के अंतरगत जो लाश्ट डिकेड था उसमें भारत की वास्तव के बाद मुस्लिमों में कि तुष्टिक रंड करना प्राडंब कर दिया तो ब्रिटिश का एक बेसिक वह था कि डिवाइडेंड रूल उस पॉलिशी पे ब्रिटिश काम कर रहे थे इन्हों ने करने चीजों को इसके अलावा देखे आगे पॉइंट वाइस फॉर्मेट में आप लिखें बहुत अच्छा आपका प्रिजेंटेशन होगा जैसे इन्होंने किया है आगे तीलग द्वारा गनेश्वा शिवाजी जैसे दार्मी पृतिर्गों का प्रयोग करकर पूर्ण लिख में सामप्रदाइक राजनीती की रहा चुनी हुआ इसी क्रम में सरसयाद एहमद ने यह अलग राष्ट की मांगी रहमत अली ने पाकिस्तान का नाम का सुझाओ दिया इसके रावा देखे जब आगे बढ़ते हैं इसमें तो कालांतर में कैबिनेट मिशन शिम्रा इसके बाद फल्सुरूप उन्होंने संपूर्ण देश में जो है इसको ग्रहयुद की स्तिति को वह कर दिया जिसे उन्होंने नाम दिया था फाइनल कॉल का उन्होंने वह किया था अब देखे यहां पे एक्जामिनर का नोट के है सामप्रदाइक ताकि प्रभाव को और इ इस तरीके से हम इसको और इस्पष्ट कर सकते थे और इसी क्रम में मजबूर बस कॉंग्रेस ने देश का विभाजन कर दिया और ग्रहयुद को का समाधान निकाला लेकिन यहां अंगेजों की कूट नी फूट डालो और राजनीती का अंतिम बिंदू नहीं था देश के वि इस समस्या की निजात है तो अब देखें यहां पे इन्होंने दो लाइनों का बस कंक्लूजन भी दे दिया कि इस समस्या से निजात पाने है तो देश को पुना सूफी वादी विचारधारा सैंशुनता योग्या आदेन का वातवरन बनाने की आवशकता है तो देखें इस आपको पढ़नी पढ़ेंगे अब आदमी कहता है कि सिंपल जितना रहेंगे जितना अप एक्जामिनर के लिए उतने अच्छे उत्तर आप लिख पाएंगे और गूलोजन आपका बहुत सटीक होना चाहिए और जब भी आप लिखें तो गवत विच्वरिशन को लिखें प कि आप एड़ कर सकते हैं कि किसी सथी में भारत बढ़ती हुई आबादी और मतलब बढ़ती हुई अर्थे वबस्ता है और वन आप दा फास्टेस्ट ग्रोइंग एकोनॉमी है व्ल्ड ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में हम लोग लगाता और उपर जा रहे हैं तो भारत न कि इन दिश्च्छी तोर पे आपको क्जामीनेशन में एक एज मिलेगा उनके उपर जो नेगेटिव नोट केसांथ kations में कॉस्टन से करते हैं तो दोस्तो आज वीडियो में इतना ही कल फिर हाशिर होंगे एक नई वीडियो के साथ जिसमें अगले दो कुशिन डिसकस हो सकते हैं या फिर किसी और टॉपर्स की पूरी कैसे उन्होंने उत्तर लिखने की शहरी थी वो उनकी डिसकस कर सकते हैं या फिर हम यह काम कर सकते हैं कि GS1, GS2, GS3, GS4 पहले इनका डिसकस करें और टॉपर वाइज मतलब जैसे साक्षी आपके प्रयास आपके साथ हैं तो धन्यवाद बहुत अच्छा लगता है आप लोगों से जुड़ कर और जो भी लोग आंसर लिख चुके हैं वो कि प्रिपया कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दें या फिर हमारे में संसर राइटिंग इनिशेटिव से आप लोग कि रजनिकांत यदू हमारे ग्रूप से ही जो है शक्तिजगर पीएसी में उनका सेलेक्शन हुआ था आप चाहें तो उनका इंटर्व्यू भी देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे एक मतलब लाइफ सेशन करने का प्रयास किया था मगर वो पूल नहीं हो पाया था तो आगे रजनिकांत यदू चंदन कुमार जी और बहुत सारे टॉपर्स आपके लिए नहीं नहीं वीडियोज लेके आ रहे हैं तो जुड़े रही है टीम आप आईए इसके साथ और हम आपके लिए ऐसलिए एजुकेशनल वीडियोज लाते रहेंगे धन्यवाज जैहिं झाल